आपका स्वागत है यू एस कॉमडेट पर अगर आप इस चैनल पर ना है तो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर ले अगर आपने साइन्स का सस्ट का अगर अगर अब्जेक्टिव का कुष्टन में क्या अब्जेक्टिव का वीडियो नहीं देखे तो उसका लिंग आपको डिस स्क्रिप्शन चेक कर ले तो आज एक लास में असोग का सस्ट्रित्या का इम वीविया ये सब्जेक्टिव कुष्टन लेकर आया हूं पहला कुष्टन है पादमा को असोग से बल्ला लेने का अच्छा अवसर था तब भी उसने असोग को जीवित क्यों छोड़ दिया इसक पर हथियार नहीं उठाएगा को याद कर उसे जीवित छोड़ दिया यानि पादमा को याद आ गया कि असोग ने बोला था कि मैं इस तरी पर वद नहीं को इस तरी पर हथियार नहीं चला हूंगा ये बात दिब उसके दिमांग में आई ना तो ये बात सोच कर उन्होंने असोग को छोड़ दिया, तो उसकी अंसर है, विरांगना पुत्री पत्मा उसके डूंद यूदहिंद करना चाहती थी, असोग क्या कता है, तुम सेना भी स्तरी है, मैं स्तरी पर शस्तर नहीं चलाओंगा, वे अपने सैनिकों को आदेश देता है अपने सस्त्र नीचे फेक दो यानि पदमा के ललकार ने पर भी असोक यूद्ध सुईकार नहीं करता है महराजा की पुत्रिय है अ़ उसका जो सयनिक उप्तर नहीं उसके यूद में कैसे बाद इसके आंसर है कलिंग के महराजा के मारे जाने और उसके सेनापती की बंदी हो जाने के बाद युद्ध करने महराजा की करने पदमा आती है यानि कलिंग के युद्ध में महराजा के मारे जाने के बाद उसको भी बंदी बना लिया तब उसके बाद महराजा की करने पदमा आत ललकार्ती तो असोक काते हैं कि सस्त्र इस्त्रियों के युद की इजादत नहीं देता है यानि जब असोक इस्त्रियों को देखकर अपने सेना को आदेश लेते हैं कि अपने हत्यार नीचे फेग दो तो पदमा के युद के लिए ललकार्ती है तो असोक काते हैं कि सस्त्रियो से यूद करने की आयात नहीं देता है तो पदमा काती है क्या साश्त्र की आग्या है कि तुम निर प्रादियों की हत्या करो असोक सिर जुका लेते हैं असोक सिर जुका लेते हैं लाखों प्रादियों की हत्या से उसका मन पिघल जाता है और मन ही मन कभी यूद ना करने का नि पदमा ने क्या कहा सैनिकों उसकी जो इस्त्री की सेना थी उसको लगने के लिए कैसे उत्साहित करने के लिए पदमा अपने सैनिकों को मोटिवेट करने के लिए उत्साहित करने के लिए जुनून भरने के लिए राजकुमारी पदमा ने अपने सैनिकों को संबोधित करते पद्मा है टुम एक वीर पत्निया हूँ वीर पत्नियां जी सेना ने तुम्हारे पिता का तुम्हारे भाई का पुत्र का ब käyttया के हमेर बात्र को हो सदा के लिए एक अन अखेश। यह जनब भूमी किसी और के होने से पहले हम अपनी जान दे देंगा जान जान मान सब कुछ लगा देंगे ये सारी बात का कर रखाए पदमा ने अपने सेनिकों को उसाहित किया इस खोसर और सस्त्र में अंतर बता है इस से फिक कर चलाया जाने वाले हतियार जैसे आपर तलवार बहुत सारे ऐसे राकते हतियार है जो हाथ में थाम करके चला जाता जैसे बंदूख हो गए तो यहाँ पर असो का सस्त्याका एम बीवियाई गेस सब्जेक्टिव कॉस्सन कंप्लीट हुआ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थांक कर दो